Hey guys, this is Mughal Chayma A.A.K. Stuff Listings. Welcome to the 400th episode of Tech Stuff. और वीडियो स्टार्ट करने से पहले, once again, एक बहुत बड़ा milestone हम लोगोंने आज फिर से रीच किया है. 400 episode हो चुके हैं Tech Stuff के. अगर आप रोज की एक वीडियो के हिसाब से देखो, तो this has been more than one year, but yes, आपको Tech Stuff दिन के दो मिलते हैं, so एक साल तो नहीं हुआ, but it feels like, you know, it feels very good, it feels amazing that आप लोगोंने जो support रखा है, पहले Tech Stuff से लेके आज तक, बहुत सारी चीज़ें बड़ी हैं, setup बड़ा है, सब कुछ बड़ा है, लोग नए जुड़ते गे, हमारे साथ, और we started off at a very low scale, और आज हमारी वीडियो को बहुत सारी लोग देख रहे हैं, 40,000 Stuff Listings Army strong हो चुके यहां पे, and I hope कि यह आगे ऐसा ही बढ़ता जाहें, जब 500 हमारा Tech Stuff होगा, तब तक Stuff Listings Army से double, triple हो चुके हो, so without waiting any further, let's get started. अज़रे स्टाट करते हैं Samsung के साथ, Samsung Galaxy Note 20 series of smartphones already launch हो चुका है, but Samsung अपने Samsung Galaxy Note 10 series of smartphones, जिसमें Samsung Galaxy Note 10 और Note 10 Plus smartphones रहते हैं, उन दोनों smartphones को भी नहीं बुलाओ, और finally Samsung Galaxy Note 20 और Note 10 Plus smartphones में, One UI 2.5 update rollout होना start हो चुका है, over the air, अगर आपके बाद Samsung Galaxy Note 10 और Note 10 Plus में से कोई भी smartphone है, अब One UI 2.5 को अपने smartphone पे officially enjoy कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं Vivo की तरफ हैं, Vivo ने एक नया smartphone, अभी के लिए ये commercially available तो नहीं है, बट इसको showcase किया है, जिसका जो rear panel होगा, वो color change कर सकता है, आपको मैं screen पे दिखा रहा हूँ एक ये जो वीडियो है, बहुत ही एक interesting take है Vivo की तरफ से, बट कहीं न कहीं मेरे को ये लग रहा है कि ये sales पे बहुत effect कर सकता है, अगर ये technology आगे future generation of smartphones में implement होनी शुरू हो गई, तो जो अलग-अलग color options होते हैं, जिसके चक्कर में companies बहुत बार sales वगएरा effect कर लेती हैं, अपने profit वगएरा बना पाती हैं, because कई बरी special editions वगएरा launch होते हैं, कई बरी color variants launch होते हैं, उस सारी चीजों को ये जो technology है वो curb कर देगा, एक smartphone आपके बास होगा, आप अपनी मर्जी से color वगएरा set कर पाएंगे, अभी के लिए technology बहुत ही nascent stages में है, बट future में हो सकता है, जो smartphones आएंगे वहाँ पे आपके बास choice रहेगी, अपनी मर्जी से अपने smartphones को rear को color करने की, आपको इस technology की बारे में कैसा लगा, आप comment section ये वैसे आप हमें बता सकती है, आगे बढ़ते हैं TikTok की तरफ, TikTok कुछ अच्छे कांसे time से इंडिया में ban हो चुक है, बट सुनने में आ रहा था कि TikTok वो आपस इंडिया में अपना comeback कर सकता है, बट जो इसके owners होंगे, वो अलग होंगे, और उसके साथ इसमें जो भी प्रिविसी वाले जो issues आ रहे थे, threats आ रहे थे, उनको ठीक कर दिया जाएगा, आप सुनने में आ रहे हैं कि Softbank is also considering to buy the TikTok franchisee in India, अभी एक नई रिपोर्ट निकल के आई है, आप देखते हैं क्या बनता है, वट ये TikTok हो सकता है कि जल्दी ही इंडिया में अपना comeback कर ले, आपको यह news कैसे लगी TikTok के return के बारे में आपको आपके क्या ख्याल हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आगे बड़ते हैं, ओपो की तरफ हैं, ओपो ने बहुत सारे स्मार्टफोंस अभी रिसेंटली लाँच किये हैं, ओपो के flagship स्मार्टफोंस, ओपो Find X2 Pro, ओपो Find X2 Pro, Lamborghini edition अभी हाली में लाँच हुए हैं, इनकी वीडियो आपको हमारे चैनल पर वैसे मिली जाएगी, बड़ अब ओपो एक नया स्मार्टफों जल्दी ही लाँच केने वाले, इसका patent company ने फाइल कर दिया है, European Intellectual Property Office में और साथ में चाइना के National Intellectual Property Office में भी, यह स्मार्टफों कुछ ऐसा देखेगा, मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, पीछे की तरफ आपको एक Honeycomb style का camera module मिलेगा और आगे की तरफ आपको मिलेगी एक single punch hole selfie snapper, अब यह एक नया टेक है ओपो के smart phones का in all likelihood यह ओपो के A-series का smart phone हो सकता है, इस series में ज्यादा ऐसे camera modules हमें थोड़ से अलग तरीके की देखने को मिलते हैं, आपको क्लिकता है ओपो का कौँ सा smart phone हो सकता है comment section में आप हमें बता सकते हैं, और ओपो की अगर हम बात करें तो आपको मैंने कुछ time पहले बताया था कि ओपो अपना smart TV भी launch करने वाल है, ओपो TV कुछ time पहले चाइना की 3C certification website पे certified हुआ था और अब लग रहे है कि ओपो के TV ग्लोबली भी launch होगा, विकज ओपो के TV का जो remote है, अब यह स्मार्टफोन का नहीं है, अब यह स्मार्टफोन अगर अगर इंडिया में लाँच होगा तो इसकी सम्वेर अरौंड 19,000 रुपीज प्रैसिंग होगी, इस स्मार्टफोन में हमें मिलता है 64 plus 8 plus 2 plus 2 का पीछे की तरफ camera module और आगे की तरफ अगर हम बात करें तो 2 cameras है, 48 megapixel प्लस साथ में 8 megapixel का आपको मिलता है, एक ultra wide lens, 6.9 inches की full HD plus display है, 90 Hz की refresh rate, HDR 10 plus certified, MediaTek Heliogene NTT processor है, 8 GB RAM, 128 GB की internal storage है, 4500 mAh battery, साथ में आपको मिलेगी 33 watts की fast charging, तो एक अच्छा खासा smartphone है, दिखने में तो बहुत premium smartphone लग रहा है, I hope कि यह smartphone इंडिया में आए, because of course, 10-20 की range में Xiaomi, Realme, even Poco और अब Samsung थोड़ा सा घुस रहा है, यह 4 brands के अलावा बहुत competition कम है, मैं चाहूँगा कि ऐसे smartphones भी इंडिया में आए, थोड़ा बहुत इन बाखी companies को भी लगेगी, कि yes, कुछ तो हमें ऐसा करना चाहिए, जिससे लगे competition है, यह genuinely निकला, ठीक है, spontaneously निकला, आगे बढ़ते है, Realme की तरफ है, Realme ने finally launch कर दिया, अपना Realme 7 series और smartphones, Realme 7 और Realme 7 Pro, तो आपको 15,000 से 23,000 के आसपास की range में मिलेंगे, बट इससे दिक्कत यह आगे कि Realme की जो Realme 6 और Realme 6i smartphones हैं, उनकी pricing को company justify नहीं कर पा रही थी, that's why Realme 6 और Realme 6i smartphones पे price cut अब apply कर दिया गया है, मैं आपको screen पे वैसे नए prices भी दिखा रहा हूँ, 4GB, 64GB जो variant है Realme 6 का उसकी pricing होगी 14,000 rupees, 664 की 15,000 और 6128 की 16,000, 8128GB जो variant है उसकी pricing अब रखी गई है 17,000 rupees, Realme 6i अब 13,000 से start होगा, 4GB RAM, 64GB internal storage के लिए, और जो 6GB RAM और 64GB variant है उसकी pricing है 14,000 rupees, अगर आप Realme 7 series और smartphones नहीं खरीदना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि एक पिछली जनरेशन वाला smartphone आपको कुछ कम price में मिल जाए, because specs के अगर हम बात करें तो बहुत ज्यादा world changing यहां पर आपको difference नहीं मिलेगा, तो अब आप Realme 6 और Realme 6i smartphones को थोड़े से कम prices पर इंडिया में buy कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं Xiaomi की तरफ हैं, Xiaomi की तरफ से एक interesting news निकल कहा रही है, अगर आप मेरे source की माने, तो Mi 10T, Mi 10T, इसको मैं आप लिख देना यहां पर, कुछ लोगों को वो गलत लग गया था, जो मैंने पिछली वारी Mi 10T बोला था, मैं वो नहीं कहा रहा था, 10 और T कहा रहा था, Mi 10T smartphone इंडिया में जल्दी ही launch हो सकता है, इस smartphone में हमें मिलेगा 64 Megapixel का primary rear camera और साथ में Qualcomm Snapdragon 775 processor, अब अभी के लिए एक मेरे source ने मेरे को बताया है, confirmed 100% तो नहीं है, यह chances है कि Mi 10T smartphone इंडिया में launch होगा, mid September के आजपास हम expect कर सकते हैं कि Qualcomm का जो Snapdragon 775 processor है, यह unveil हो जाए और Xiaomi might be the first company जो इस processor को use करेगी, अब देखते हैं, mid September of course it's not too far from now, अब कुछ 10-15 दिन में हमें इसके बारे में और information मिल चाहेगी, आगे पड़ते हैं Poco की तरफ हैं, Poco के दो smartphone launch होने वाले हैं, जल्दी ही दो से जादा भी हो सकते हैं by the way आपको इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा, अब इक हिंट दे रहा हूं कि Poco M2, Poco X3 के अलावा भी कुछ smartphones जल्दी Poco के launch हो सकते हैं, अब इक लिए हम फोकस करते हैं Poco M2, Poco X3, NFC पे start करते हैं Poco M2 के साथ, और सुबह की desktop में मैंने आपको बताया था कि yes there are high chances कि Poco M2 smartphone में हमें, एक full HD plus display देखने को मिल सकती है, अब company ने officially confirm कर दिया है flip card पे और twitter पे भी कि yes Poco M2 smartphone is indeed going to feature a full HD panel, 6 GB RAM के हिसाब से company ने कहा था कि यह सबसे affordable smartphone होगा, अब यहां पे full HD panel भी है, देखते हैं इसकी pricing कैसी set करती है company, उस हिसाब से Poco M2 के बारे में हम judge कर पाएंगे, इसकी pricing बहुत matter करने वाली है, अगर यह एक rebranded smartphone है, अब अगर यह Redmi 9 Prime का 6 GB variant है, जैसा बहुत सार लोग speculate कर रहे हैं, तो pricing कहीं ना कहीं बहुत matter करने वाली है, मैं honestly नहीं चाहता कि यह Redmi की जगह यहां पे Poco लिखा हो, और by the way, Redmi की अगर हम बात करें, तो Redmi 9 Prime तो smartphone हमारे पास आज आ चुक है, बट एक और smartphone यह Redmi 9 भी हमारे पास आज आया है, तो इसकी unboxing भी मैं आज ही करने वाला हूँ, इसके बारे में अगर आपके कोई questions वगरा हैं, आप मिर से पूछ सकते हैं, unboxing मैंसे मैंने smartphone को निकाल दिया है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं Redmi 9 और Redmi 9 Prime smartphone, इन दोनों की comparison video भी बनाऊं, because there are a lot of factors, मैंने practically अभी इसको कुछ 8-8 गंटे से चला रहा हूँ, आज ही आया यह smartphone, मैंने को actually मैं लगा कि इसके comparison video को बनाने का एक बहुत अच्छा scope है, equally priced, almost equally priced, and there are certain differences between these two smartphones, जो आपको पका से पता होने चाहिए, so yes, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसकी unboxing, और of course unboxing तो मैं आपको बना के देही दूँगा, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसकी comparison video भी आपको बना के दूँँ, आप comment section में बक्का से हमें बता सकते हैं, by the way अगर आप देखना चाहते हैं तो this is what the Redmi 9 smartphone looks like, और difference अगर आप देखना चाहते हैं, यह unboxing से भी पहले का आपके लिए के experience है, exclusive आपको tech stuff में मैं content provide कर रहा हूँ, आगर बढ़ते हैं Poco X3 NFC smartphone की तरफ तो आज company ने officially confirm कर दिए कि Poco X3 NFC में हमें मिलेगा liquid cool 1.0 plus, यह liquid cool 1 था उसका plus variant है liquid cooling technology का, that means Qualcomm Snapdragon 732G जो processor होगा उसके processes में, जो भी gaming वगर अगरते हों, अगर आपका smartphone heat up करता है, तो Poco के हिसाब से the Poco X3 NFC smartphone is going to stay cool, अब देखते हैं कितना cool रहता है smartphone, यह तो launch होने के बाद, use करने के बाद ही पता चलेगा, but yes, Poco X3 में हमें liquid cool 1.0 plus technology देखने को मिलने वाली है, और cool की अगर हम बात करें तो stuff listings army is soon going to be cool, यह एक मैं आप लोगों clue दे रहा हूं एक अगला giveaway है, जल्दी ही होने वाला है एक अच्छा खासा बड़ा giveaway होगा, अगर आप जो मैंने आपको clue दिये उसको debunk कर पाए तो आप घणे होशिया है, आगे बढ़ते हैं आज की लास्ट न्यूस की तरह एंट वन प्लस से करते हैं आज की न्यूस, वन प्लस एटी स्मार्टफोन जल्दी ही लॉंच होने वाला है, विकिस एंड्रोइट सेंट्रल ने इसका एक exclusive leak किया है, अब इतनी reputable publication अगर exclusive leak कर रही है, यह ली गलत नहीं हो सकता, अगर हम लीक की माने तो वन प्लस एटी स्मार्टफोन में हमें जो specifications वगरा मिलेंगी वो कुछ ऐसी होंगी, 6.55 इंचिस की AMOLED पैनल यहां पर curve display शायद ना हो, साथ में मिलेगा Oxygen OS 11 based on Android 11, Android 10 पर नहीं Android 11 पर रन करेगा, OnePlus 8T, साथ में होगा Qualcomm Snapdragon 865 Plus processor, 8GB RAM, 128GB internal storage, 120Hz की refresh rate display मिलेगा आपको, 48MP का primary lens, 16MP का wide angle, 5MP का macro lens और साथ में 2MP, 2MP का portrait lens मिलेगा आपको, यह सारी चीज़ें OnePlus 8T की आप यह लेके चलो कि confirm ही है, exclusive leak इतनी बड़ी publication बिना किसी evidence के नहीं करेगी, So yes, OnePlus 8T most likely आपको September के अंट तक देखने को मिल जाएगा, pricing के बारे में अभी confirmation तो नहीं है, यह हम expect कर सकते हैं कि OnePlus 8 Pro जो smartphone है, उसके around ही हमें OnePlus 8T की pricing देखने को मिल जाए, और आज की वीडियो का poll भी आप लोगों के लिए यही है, कि OnePlus 8 Pro और OnePlus 8T, अपकोर्स 8T एक नया smartphone होगा, बड़ specifications के हिसाब से अगर यह smartphone OnePlus 8T, अगर OnePlus 8 Pro से महंगा हुआ, तो आप कौन से smartphone को buy करना चाहेंगे, OnePlus 8 Pro या फिर OnePlus 8T, कम्निटी सेक्षन में जाके, पोल करके आप हमें बता सकते हैं, और वीडियो में कबड़े से बहले कल का पोल देख लेते हैं, कल मुने अप से पोल में question बुच्छा था, what are your thoughts on the pricing of the Realme 7 Series, 64% लोग कह रहे हैं well priced, 35% लोग कह रहे हैं overpriced, and 2% people are saying it's underpriced, majority यहां पर कह रहे हैं, कि it's well priced और चलो अच्छा है, यहां पर लोगों को यह smartphone series पसंद आई, 6100 लोगों ने vote किया था, आपकोर्स 6100 में से 64% लोग कह रहे हैं, कि Realme 7 Series की pricing अच्छी है, और वीडियो को अत्म करते हैं, कल के comments के साथ, सुरप पाल जी कह रहे हैं, after you have started text up, I have stopped watching smartphone launch events, as all your leaks are always 100% true, thanks a lot brother, आपका data बचाने की पूरी-पूरी यहां पर कोशिश है, but yes, मैं चाहूंगा, यह launch event का अपना ही मज़ा होता है, उसको देखने काला की मज़ा होता है, the way they present things, और yeah, launch event आजकर थुड़ा से ऐसा हो गया, की confirmation of leaks वाली बात होगी है, लेकिन जो भी है, चलो ठीक है, मेरे को बहुत अच्छा लगा, आप आपने ऐसा कहा, एक्रम अंसारी साहब जी कह रहे है, पाब जे नहीं हम तो बाब जी खेलेंगे, बाब जी कुन से के में, बनाओ, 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 रोहन जी आके करें, bro, style listings कब आएंगी, tech news देने के लिए, आपने कहा था कि week में 2-3 बार वह आएंगी, ठीक है, ठीक है, हम ट्राइ करते हैं, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, इसके लिए आपको जाठ टाइम नहीं लगेगा, बस थोड़ा सा यार, जल्दी, एक बड़ी थोड़ा सा चैनल हमारा established हो जाए, बहुत सारी हम चीज़ें करेंगे आप लोगों के लिए, बस यस, आप अपनी सपोर्ट बगरा बना के रखिएगा, परागे बढ़ते हैं, कमेंटेटर ओफ देडे की तरफ हैं, शिवं कुमार इस दे कमेंटेटर ओड़ी वो करेंदेगे, स्टाफ लिस्टिंग्स आर्मी विल बी 1-1 के स्ट्रॉंग on Twitter, वाल रीडिंग इस कमेंट, शायद अवी तक तो नहीं हुई, यह चीज तो मने नोटी से निए कि हम 1 1 1 1 1 5 पार 1, यह भी हम जल्दी ही होने वाले हैं, So, congratulations staff listening army, Twitter पे फिर से एक नया जंडा गाड़ने के लिए, और वीडियो के तम करते हैं, सब्सक्राइब के साथ हैं, if humans start killing each other at the same rate that we kill animals, we would be extinct in 17 days. Some interesting fact that we all should know, but we should not never implement this thing. So, there you go guys, यह था 400 वा एपिसोड, I hope आपको यह वीडियो पसंद आई, जितने भी लोग शुरू से हमारे सा जुड़े हुए हैं, यह इस journey में बीच में हमारे सा जुड़े हैं, I would expect, hope and pray, कि आगे तक हमेशा हम सारे लोग साथ में जुड़े रहें, आपके support के बिना इतने एपिसोड कभी भी, हम shoot नहीं कर पाते, publish नहीं कर पाते, और जितना भी आप लोग ने प्यार दिया है, वो हमारे लिए बहुत मेंटर करता है, trust me on that, God bless you all, peace.